विकसित होना ही जीवन का उद्देश्य है। लगातार हमें अपने विकास की यात्रा पर चलना चाहिए। आगे और आगे और आगे और आगे, कहीं रुकना नहीं है, पूर्ण रूप से खिलना है। और अगर खिलना चाहते हैं तो खिलने की भावना अपने अंदर लेकर आइए। मैं खिलना चाहता हूं किसी फूल की तरह, अपने आप को विकसित करना चाहता हूं। इसलिए आपको इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि आप मुरझाने के लिए दुनिया में नहीं हैं। मुरझाने की चारों तरफ परिस्थितियां होती हैं, चारों तरफ ऐसे कारण होते हैं जिनके कारण आप मुरझा जाते हैं। क्योंकि फूल की तरह से प्रत्येक कोई व्यक्ति सुकोमल भी होता है और छोटे से प्रहार से वो टूट भी सकता है। लेकिन पुष्प को प्रसून इसलिए कहा जाता है कि वह कांटों पर सोता है। कमाल की बात तो यह है कि प्रत्येक स्थिति के बीच भी खिलता है। बस वही एक बात है कि आपको भी खिलना है, विकसित होने के लिए दुनिया में हो। किसी और पर भरोसा करोगे कि कोई आपको खिलने दे, विकसित होने दे, मुस्कराने दे, तो कोई भी मदद नहीं करेगा। इसलिए आपको स्वयं ही कोशिश करनी होगी कि आप अपने आनंद में जी सकें। मजे की बात यह है कि जैसे किसी फूल को खिलने के लिए उसकी जो जड़ें हैं उसमें पानी का संचार होना चाहिए, क्योंकि खिलने के लिए जरूरी चीज है कि जड़ों में जो कुछ डाला जा रहा है, अगर उसमें पानी पहुंच रहा है, उसमें खाद पहुंच रहा है, तो खिलने की स्थिति रहेगी। तो आपको भी ये सोचना होगा कि आपकी जड़ें कहाँ हैं और आपका पानी क्या है, आपकी खाद क्या है, जिसके कारण आप खिल सकते हैं, जिसके कारण आप मुस्कुरा सकते हैं, जिसके कारण आप विकसित हो सकते हैं।
क्योंकि बाहर से कोई भी कोशिश करें, बात नहीं बनेगी, बात भीतर से बनेगी। ज़्यादातर हम लोग बाहर की तरफ ज़्यादा ध्यान देते हैं, बाहर से चमकाने में अपने आप को लगे रहते हैं, लेकिन हम वही दिखाई देते हैं जो कुछ हम भीतर हैं। कितना भी हम ढकें अपने आप को, थोड़ी देर के बाद हमारे भीतर वाला रूप बाहर आ जाता है। इसलिए मैं आप सबसे ये कहना चाहूँगा कि आप पहले अपनी जड़ों को ढूंढने की कोशिश कीजिए कि आपकी जड़ें क्या हैं। तो उस सब जड़ों में एक बात तो ये समझ लीजिए कि जैसा आपका चिंतन मनन है, जैसे आपके विचार हैं, उसी के अनुरूप आपकी चेष्टाएं होती हैं, आपके कर्म होते हैं, आपका व्यवहार होता है। जो कुछ अंदर हो जाते हैं उसके कारण बाहर आप दिखाई देने लगते हैं। किसी का बेटा अगर कोई गलत व्यवहार करता दिखाई देता है तो बहुत सारे माँ-बाप दुखी होते हैं, ये ऐसा क्यों करता है? वो ये जानने की कोशिश नहीं करते कि इसके भीतर कुछ विचारों में गड़बड़ है, मस्तिष्क ऐसा हो गया इसलिए ऐसा करता है। तो उसको विचार देने वाले कोई लोग हैं, उसको खाद पानी देने वाले कोई लोग हैं, उसके मस्तिष्क को जिन्होंने ऐसा बदल दिया तो इसलिए वो व्यवहार ऐसा कर रहा है। इसलिए आप ध्यान रख लीजिए कि जब आप जो कुछ आप अंदर हो जाते हैं वही आप बाहर होते हैं। हर प्रभाव का कोई ना कोई कारण है और हर कारण का कोई ना कोई प्रभाव है। इस बात को ध्यान में रख लीजिए। कोई भी प्रभाव आपको दिखाई देता है दुनिया में, उसका कोई कारण होता है। हर परिणाम का भी कोई कारण है और हर कारण का कोई ना कोई परिणाम होगा। कॉज एंड इफेक्ट का सिद्धांत दुनिया में काम करता है, कारण और उसका प्रभाव। इसलिए ये याद रख लीजिए कि जो कुछ भी कारण है वही उसका प्रभाव सामने आएगा। जो बीज है उसी के अनुरूप ही तो फल सामने आएगा। तो बीज है आपके विचार, आपके विचार अगर ठीक हैं तो यह ध्यान रख लीजिए बाहर वही सब दिखाई देगा। हमारे विचारों को बदलने के लिए पूरी दुनिया में कार्य हो रहे हैं। आपका टीवी, टीवी में चलने वाले प्रोग्राम आपके विचारों को बदलते हैं, आपकी राय बदलते हैं, आपके डिसीजन बदल देते हैं। सारे विज्ञापन यही काम कर रहे हैं कि आपको कौन सा साबुन खरीदना है, कौन सा तेल खरीदना है, कौन सी क्रीम खरीदनी है। उससे बेहतर बेहतर चीजें दुनिया में होती हैं, लेकिन वो राय देंगे आपको, आप ढूंढ कर जाओगे वहीं, उसी को खरीदोगे आप। सारे बोर्ड लगे हुए हैं चारों तरफ, बड़े-बड़े बोर्ड चारों तरफ दिखाई देते हैं जिनके ऊपर विज्ञापन आ रहा है, करोड़ों रुपए खर्च किए जा रहे हैं आपकी राय बदलने के लिए। गाने गाए जाते हैं, साज बजाए जाते हैं कि बस यही खरीदिए, कविता बनाई जाएगी। वो कविता बनाकर गाना गाकर आपको प्रभावित किया जाता है कि आपकी राय बदल जाए। उन्होंने राय बदल दी आपकी कि आप अपना घी नहीं खा सकते, आप नकली घी खाइए क्योंकि वो सेहत के लिए अच्छा है, जो आपके पूर्वज खाते थे वो मत खाइए, आपने छोड़ दिया। उन्होंने जो आप पहले तेल लगाते थे वो बदल दिए, उन्होंने कहा कि ये नहीं, ये तो खराब है, हमारे वाला लगाओ, इसी से आप सुंदर दिखाई दोगे। इसलिए आपके बच्चे आपकी राय को बदलने वाले लोग हैं, क्योंकि आपके विचार बदले जाते हैं तो आप बदल जाते हो। आपको क्या पहनना है वो भी प्रदर्शन किया जाएगा, राय दी जाएगी। कभी किसी के कोई कपड़े फट जाते थे और फटा हुआ पहनकर जाता था तो लोग समझाते थे, गरीबी कितनी भी आ जाए पर इस बात का ध्यान रखना, फटा हुआ मत पहनना। फटा हुआ पहनने का मतलब यह है कि आपकी दीनता बाहर झांक रही है। सिल लीजिए और धोकर पहनिए, स्वच्छ भी रहे और खंडित ना दिखाई दें। लेकिन लगाया फैशन, ऊपर के क्या लोगों ने तो अपनी पैंटें फाड़ ली हैं, जीन्स फाड़ कर चल रहे हैं और सबसे महँगी वही है। आप क्या करोगे? अगर पहले किसी को कहें कि देखिए आजकल फैशन है, पैंट फाड़ के चलना है, आपके जीन्स जो है उसमें से कम से कम आठ दस तो छेद होने ही चाहिए। और मजा तो तब है जब घुटने के पास से भी फटी हुई हो। और अगर कोई कहे कि सबसे महँगी वाली भी यही है, कोई पहले सुन लेता इस बात को, कोई लेता। आप जरा सोच कर देखिए कि आपकी राय बदल दी गई, आप वैसे हो गए, बदला क्या? बाहर से नहीं बदला आपको, बाहर से आप तब बदले पहले आपके विचार बदल दिए गए, आपका मस्तिष्क बदल दिया।
टोपी कैप लगाते थे लोग, उल्टी लगाते हैं आजकल। उल्टी लगाएँगे क्योंकि फैशन है, फैशन मतलब राय बना देना। कुल मिलाकर हम उस बिंदु तक पहुँचे हैं। आप जो बाहर दिखाई देने लगते हैं वो तब दिखाई देते हैं जब आपका मस्तिष्क बदला जाता है, आपके विचार बदले जाते हैं। आप जो बाहर दिखाई देते हैं वो अंदर के कारण है। हर प्रभाव का कोई कारण है और हर कारण का कोई न कोई प्रभाव होता है। आपको ये सब यदि अपने अंदर कोई चेंज लानी है या आप बाहर कोई चेंज लाना चाहते हैं, बाहर कोई परिवर्तन करना चाहते हैं, अंदर परिवर्तन कीजिए। अंदर परिवर्तन करना चाहते हैं तो आप क्या सुनते हैं, क्या देखते हैं, क्या पढ़ते हैं, क्या विचारते हैं, इस पर जरूर ध्यान दीजिए। इससे भी आगे आपको ये बात ध्यान देनी पड़ेगी, आप किन के साथ बैठते हैं, कैसी संगति आप करते हैं, इस सब का प्रभाव आपके जीवन में आता है। gurupurnima के पावन अवसर पर आप सभी को मैं आमंत्रण दे रहा हूं। ये एक सुंदर अवसर है सभी के लिए
सतगुरु शुक्र तेरा तूने थामा हाथ मेरा, अपनी सेवा में लगाया। करूं शुक्रिया मैं, शुक्रिया मैं।
कि जब हम अपनी भीतरी शक्ति को जागृत कर सकते हैं, अपने विषाद को प्रसाद में बदल सकते हैं, अपने जीवन को इस मृत्यु लोक से शिवलोक की यात्रा में ले जा सकते हैं, अपने भीतर के आनंद को जागृत करने के लिए हमारे पास एक सुंदर अवसर है। और इस अवसर का लाभ लेने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, जहां आप Guru दर्शन करने के लिए आते हैं उस समय जो है आप अपने आध्यात्मिक लेखा जोखा Guru के सामने प्रस्तुत करते हैं। उसी के साथ आवश्यक है कि Guru मंत्र सिद्धि साधना में भाग लें। इसे अमृत मंत्र साधना बोलते हैं। और इसी के साथ में अगर दिव्य शक्तिपात का अवसर भी आपको मिल सके, क्योंकि 9 से 11 तारीख तक का 3 दिन का एक कार्यक्रम Guru मंत्र सिद्धि साधना का है, जिसे हम अमृत साधना के नाम से जानते हैं, और एक दिन का कार्यक्रम जो है वो दिव्य शक्तिपात का है। यह हमारे भीतरी चक्रों की शक्तियों को जागृत करने के लिए, तीनों ग्रंथियों की ऊर्जा को ऊपर उठाने के लिए और परब्रह्म परमेश्वर से अपना संबंध जोड़ते हुए, अपना ओरा स्ट्रॉन्ग करते हुए हम उस जगह पहुंचते हैं जहां से हमें सुख सौभाग्य प्राप्ति के लिए एक कृपा प्राप्त होती है। तो इसके लिए मैं चाहूँगा कि सभी लोग बहुत प्रेम से इसमें आएं, इसका लाभ लें और कोशिश करें कि अब कोई भी माया का प्रभाव, मतलब जिसमें बहाने होते हैं, जिसमें रुकावट होती है, जिसमें कोई बाधा होती है, उस सबको पार करके पहुंचना है, क्योंकि हमारा दुर्भाग्य ही हमारे लिए बाधा बनता है। हम शुभ के लिए देरी करने लग जाते हैं और शुभ को उसी समय तैयार हो जाते हैं पूरा करने के लिए। तो आप सबको आमंत्रण है, आइए और लाभ लीजिए।